यूपी में तीन चरण का चुनाव पूरा हो चुका है। चौथे चरण के लिए तेईस फरवरी को होना है मतदान। इस सब के बीच में आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला भी शुरू हो गया है। अब Akhilesh Yadav ये कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री साइकिल का अपमान कर रहे हैं, जो कि आम जनता का विमान है। हमारे साथ मौजूद है पूर्व सांसद Naresh Agrawal जी। नरेश जी, Akhilesh Yadav कह रहे हैं कि साइकिल का अपमान कर रहे हैं, जो कि आम जनता का विमान है।
आम जनता जानती है कि आतंकवाद के बम साइकिल पे फोड़े गए थे। बम्बई में भी हो, चाहे दिल्ली में हो, चाहे बनारस में हो, जहां भी बम फूटे तो साइकिल का इस्तेमाल हुआ। तो जिस साइकिल का इस्तेमाल हुआ बम वाली साइकिल, Akhilesh अगर उन बम धारकों को अब्बा जान कहेंगे, बम धारकों को अपने पार्टी का सदस्य कहेंगे, तो आम जनता उस साइकिल को तोड़ देगी, खत्म कर देगी।
तो आप कह रहे हैं कि इसका क्या मतलब है कि शुरुआती दो, जो दो तीन चरण थे उसमें हिजाब एक मुद्दा था, तो अगले दो तीन चरणों में या चार चरणों में आतंकवाद मुद्दा?
अब देश में दो कानून नहीं चलेगा। आप चाहें इस्लामिक कानून इस देश में चले तो इस्लामिक कानून नहीं चल सकता इस देश में। हिजाब, तीन तलाक, ये सब मुद्दे जो हैं इस पे मुसलमान को सोचना चाहिए। और ये मुसलमान समझ ले कि कुछ राजनीतिक दल जो हिंदू मुसलमान में दूरी बना रहे हैं, तो अगर मुसलमान ये सोचता है कि हम मोदी योगी को हटाएंगे, तो हिंदू ही कहता है मोदी और योगी को रखेंगे। तो 80 बनाम 20 में उन लोगों के वोट की कोई वैल्यू नहीं होगी, उन्हें खुद समझना चाहिए।
Samajwadi Party के अध्यक्ष Akhilesh Yadav कह रहे हैं कि BJP जाति और धर्म की राजनीति कर रही है और वो सिर्फ जनता से जुड़े हुए मुद्दों को, तो क्या वाकई में BJP अब अस्सी बीस पे ही जो चुनाव लड़ेगी क्या?
नहीं, ये तो Akhilesh जी ने लड़ाया, हमने नहीं लड़ाया, उनके सहयोगी राजभर ने लड़ाया। वो कहते हैं मुसलमान यादव हमारे साथ है, तो दो जातियों का कितना वोट हुआ? 25-27%, तो बाकी तो सब हमारे पास हो गया। वो खुद ही डिवाइड कर रहे हैं वोट को। तो जब बहुमत संख्या हमारे साथ है तो सीटों की संख्या भी हमें ज्यादा हो।
Akhilesh Yadav तो अब योगी आदित्यनाथ को बाबा बुलडोजर का भी नाम दे दिया उन्होंने अपनी सभाओं में।
ये उनके ऊपर है। मैं तो कहता हूँ बड़ों को सम्मान हरदम करना चाहिए, कोई ऐसी बात बड़ों के लिए नहीं करना चाहिए। मैंने कभी किसी बड़े का, मुलायम सिंह जी का भी अपमान नहीं किया, जबकि मेरा अपमान हुआ। तो Akhilesh जी को उन संस्कारों को याद रखना चाहिए।
आप सालों तक जो है Samajwadi Party में रहे हैं, करीबी रहे हैं Mulayam Singh Yadav जी के भी, तो आज की तारीख में Akhilesh Yadav कह रहे हैं कि तीन चरणों में BJP चुनाव हार चुकी है और भारतीय जनता पार्टी का नाम दे दिया है Akhilesh Yadav ने।
अब देखिए, अब कोई नाम नहीं, अब Samajwadi Party भी पूंजीवादी पार्टी हो गई। मेरे ख्याल Akhilesh जी ने लोहिया जी को कभी पढ़ा भी नहीं होगा, देखा भी नहीं होगा। तो समाजवाद अगर अमर सिंह के हाथ में था, समाजवाद जो देश के बड़े बड़े पूंजीपति हैं, मेरा टिकट काटा गया तो कह दिया गया, अंबानी जी ने फ़ोन कर दिया तो मैंने काट दिया। तो अंबानी, ईरानी अगर ये सब टिकट तय करेंगे और देश की राजनीति तय करेंगे और Akhilesh का भविष्य तय करेंगे तो मुझे भविष्य अच्छा नहीं दिखाई।
सबके बीच में शिवपाल यादव अब उनके साथ में है। अभी करहल में चुनाव प्रचार हो या फिर स्टार प्रचारक की सूची में शिवपाल यादव का नाम आ गया है, कैसे देखते हैं कि ये पूरा जो है परिवार एक हो रहा है तो इससे जो BJP को चुनौती मिल रही है?
कभी हो नहीं सकता। आज मुलायम सिंह जी भी अगर Samajwadi Party से टिकट मांगना चाहे तो उनको भी टिकट नहीं मिलेगा। जब ये स्थिति Samajwadi Party में हो गई है तो कैसे परिवार एक हुआ? ये सब दिखावा है।
और शिवपाल जी के लिए क्या कहेंगे, क्योंकि वो जो है
मेरे छोटे भाई हैं, मेरे बड़े अभिन्न मित्र हैं, बहुत कष्ट उन्होंने बोल दिया। अब वो अपमान न झेलें, सम्मान के लिए राजनीति करें और मेरे साथ है, मैं सम्मान के लिए राजनीति
मतलब आप कह रहे हैं BJP में शामिल होने का न्योता दे रहे हैं।
बिल्कुल दे रहे आइए यशपाल जी, आपका सब स्वागत है।
साफ तौर पर आरोप प्रत्यारोप की राजनीति भी है, लेकिन इस सब के बीच में शिवपाल यादव को एक न्योता भी दे दिया है Naresh Agrawal ने। उनका ये कहना है कि वहां अपमान हो रहा है, यहाँ सम्मान मिलेगा। और रही बात आरोप प्रत्यारोप की, तो साफ तौर पर Naresh Agrawal का ये कहना है कि 80-20 का चुनाव, यानी कि हिंदू मुसलमान का चुनाव Akhilesh Yadav और उनके सहयोगियों ने बनाया, ना कि भाजपा ने। लेकिन अब जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़ रहा है, चुनावों में 80-20 और आतंकवाद जैसे मुद्दे निश्चित तौर पर सामने और ज्यादा प्रमुखता से आते जा रहे हैं। कैमरा पर्सन रवीश पांडे के साथ अंकित गुप्ता, ABP News, शाहाबाद, हरदोई।